हेलो बच्चों, अगर आप लोग इंडिया के किसी भी हिस्से में हो, अगर आप भारत के किसी भी हिस्से में हो और अगर आप चाहते हो कि उत्तराखंड के MedicalCollege में आप एडमिशन लो, चाहे वो प्राइवेट सीट हो चाहे वो गवर्नमेंट सीट हो, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में उत्तराखंड के कॉलेजेस की फीस, कितना परसेंट प्राइवेट में बाहर के लिए अलाउड है, कितना परसेंट यहाँ के परमानेंट रेजिडेंट के लिए है, क्या फीस है उनकी, स्टेट कोटा में कितने परसेंट होता है, ऑल इंडिया कोटा में क्या होगा, गवर्नमेंट सीट जो है उनकी फीस कितनी है, उनका Cut Off कितना एक्सपेक्टेड जा सकता है, सेकेंड राउंड में क्या हो सकता है, मॉपअप राउंड में क्या हो सकता है, कॉलेज कैसा है, कॉलेज का स्टाफ कैसा है, कितनी सीट्स हैं, क्या पीजी में क्या बेनिफिट होता है, ये सारी बातें आपको इस वीडियो में पता चलेंगी। तो आगे बढ़ने से पहले मेरा रिक्वेस्ट होगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो जरूर इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और मेरा टेलीग्राम चैनल है उससे जुड़ जाइए, क्योंकि उस पर बहुत सारी इंफॉर्मेशन मैं देता रहता हूं। तो शुरू करेंगे हम लोग प्राइवेट कॉलेज से। इवन मैं बात करूंगा डेंटल कॉलेज का भी, फीस कितनी है, मेस कितना है, सिक्योरिटी कितनी है, रिफंडेबल सिक्योरिटी कितनी है, सारी, और क्या expected Cut Off हो सकता है। तो अब आ जाते हैं यहाँ पे आ, हम लोग बात सबसे पहले करेंगे प्राइवेट MedicalCollege की। तो प्राइवेट MedicalCollege उत्तराखंड में फोर्टी परसेंट सीट्स रिजर्व्ड हैं उत्तराखंड के स्टूडेंट के लिए, उत्तराखंड डोमिसाइल स्टूडेंट के लिए, यानी जिन बच्चों ने यहां से नाइन्थ से ट्वेल्थ किया हो या यहाँ का डोमिसाइल हो, और साठ परसेंट सीटें उनको दी जाती हैं जो ओपन कैटेगरी से ऑल इंडिया लेवल से आते हैं। बट एक खास बात, यहाँ पे जो काउंसलिंग है वहां उस काउंसलिंग में आप स्टेट काउंसलिंग में ही इनरोल करेंगे। Even if you are from UP, Punjab, अगर आप इस स्टेट से नहीं है तो भी ऑल इंडिया से नहीं आएंगे। स्टेट कैटेगरी का जब काउंसलिंग स्टार्ट होगा तो वहां पे आप पार्टिसिपेट करेंगे और वहां पे आप प्राइवेट सीट्स को चूज करेंगे, आपको अलाउ किया जाएगा। यहाँ की गवर्नमेंट सीट्स में अगर आपको बाहर से आके एडमिशन लेना है तो आप स्टेट कोटा नहीं भर सकते, फिर आप ऑल इंडिया कोटा से पंद्रह परसेंट सीटों के लिए आएंगे। तो I hope ये क्लियर हो गया होगा आपको। स्टेट में अगर आप स्टेट काउंसलिंग से आप आ रहे हैं तो आपको प्राइवेट सीट्स के लिए एलिजिबिलिटी मिलती है साठ परसेंट सीटों के लिए। एक सौ पचास, एक सौ पचास सीटें हैं हर कॉलेज में, तीन कॉलेज हैं, तो नब्बे नब्बे सीटों के लिए आप एलिजिबल हो जाते हो। गवर्नमेंट सीट के लिए आप इस स्टेट के हैं तो स्टेट काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करेंगे, दूसरे स्टेट के हैं तो ऑल इंडिया से पंद्रह परसेंट सीटों के लिए पार्टिसिपेट करेंगे। तो मुझे लगता है एकदम क्लियर हो गया होगा आपको। तो अब मैं यहाँ की प्रायोरिटी भी बताऊंगा, बच्चों की चॉइस प्राइवेट में क्या होता है, फिर उसके बाद सरकारी कोटे पे चलेंगे गवर्नमेंट कॉलेज पे। तो आपको बता दिया चालीस परसेंट सीटें यहाँ के स्टेट के लिए, साठ परसेंट सीटें ऑल इंडिया के लिए। अब यहाँ पे तीन कॉलेजेस हैं। एक है Himalayan Institute of Medical Science, तो वो इसे हम जॉली ग्रांट MedicalCollege कहते हैं। यहाँ पे जो एयरपोर्ट है वो भी जॉली ग्रांट एयरपोर्ट है, तो आप वहाँ से एयरपोर्ट के बिल्कुल बगल में कॉलेज है, पुराना कॉलेज है और बहुत ही बढ़िया कॉलेज है। It is highly reputed college. Jolly Grant medical college बहुत ही पुराना, बार बार बोलूंगा। तो पहले नंबर पे बच्चे उस कॉलेज को रखते हैं, आप कुछ और को भी रख सकते हो, बट जनरली ट्रेंड यही है। दूसरे नंबर वहां पे डेढ़ सौ सीटें, एक सौ पचास सीटें, तो साठ सीटें हैं स्टेट के लिए और नब्बे सीटें हैं बाहर के बच्चों के लिए। दूसरे नंबर पे बच्चों का प्रिफर्ड कॉलेज होता है S G R R medical college, Shri Guru Ram Rai medical college. ये S G R R medical college जो है ये भी पुराना कॉलेज है और बढ़िया कॉलेज है, काफी बढ़िया कॉलेज है। और यहाँ पे उस कॉलेज की पूरे एरिया में एक अच्छी खासी रेपुटेशन है। वहां पे भी यही हाल है, डेढ़ सौ सीटें हैं, चालीस परसेंट यहाँ के लिए, साठ परसेंट बाहर के लिए। उसके बाद तीसरा नंबर है गौतम बुद्धा चिकित्सा महाविद्यालय। ये सुभारती MedicalCollege मेरठ के ग्रुप का है। मेरठ में सुभारती MedicalCollege की रेपुटेशन बहुत अच्छी है और यहाँ अभी दो बैच का एडमिशन हो गया है। कॉलेज की बिल्डिंग बहुत अच्छी बन रही है और आने वाले टाइम पे क्योंकि ग्रुप अच्छा है तो I am sure ये कॉलेज भी काफी अच्छा करेगा। तो यहाँ पे भी डेढ़ सौ सीटें हैं। अब हम लोग बात करेंगे कि कैसे और कितनी फीस आप कॉलेज में यहाँ पे देना होता है। आ, मैं आपको बता देता हूँ, तीनों कॉलेज का एक चार्ट दे देता हूं। Himalayan Institute of Health Science कह सकते हो, आ, उसको जॉली ग्रांट MedicalCollege कहते हैं। तो ये सारे नाम उसके हैं, एच I am S बोलेंगे उसको, Himalayan Institute of Medical Science. Himalayan Institute of Medical Science की जो फीस है वो 13.32 लाख है ट्यूशन फीस स्टेट के लिए और 18 लाख है ट्यूशन फीस बाहर के बच्चों के लिए। S G R R Guru Ram Rai यानी जिसे हम गुरुराम राय कहते हैं, वहां पे 150 सीटें हैं और वहां की ट्यूशन फीस है 9.7 लाख, बट बहुत ज्यादा डिफरेंस है हॉस्टल एंड बाकी सिक्योरिटी में। सुभारती MedicalCollege की फीस भी वही है 9.78 lakh for Uttarakhand student, thirteen point three, thirteen point two two lakhs for outsider student. ये फीस है सिर्फ, और एग्जैक्टली यही फीस एस जी आर आर की है, यानी एस जी आर आर की भी 9.78 लाख है ट्यूशन फीस स्टेट के बच्चों के लिए और आउटसाइड स्टेट के बच्चों के लिए ये फीस है तेरह लाख बाईस हजार। अब एक चार्ट से समझ लेते हैं। Admission fees Himalayan Institute of Medical Science में है एक लाख, एस जी आर आर में है दो लाख, गौतम बुद्धा चिकित्सा महाविद्यालय में दो लाख है। सिक्योरिटी डिपॉजिट जो रिफंडेबल होती है वो हिमालयन इंस्टीट्यूट में दो लाख है, एस जी आर आर में चार लाख है और गौतम बुद्धा में पांच लाख है। हॉस्टल विदेशी हिमालयन इंस्टीट्यूट में एक वन पॉइंट टू लाख है, एस जी आर आर में वन पॉइंट सिक्स फाइव लाख है और गौतम बुद्धा चिकित्सा महाविद्यालय में वन लाख एटी थाउजेंड है एक साल का। Hostel non AC Himalayan Institute में नब्बे हजार का है, बाकी में शायद नहीं है या इंफॉर्मेशन नहीं है।
मेस चार्जेस हिमालयन इंस्टीट्यूट का मुझे इंफॉर्मेशन नहीं था, लेकिन एसजीआरआर में 1.65 लाख और गौतम बुद्धा में 1.8 लाख का है। Other dress plus enrolment plus immunisation यानी टीका उका का जो खर्चा होता है वो हिमालयन इंस्टीट्यूट में 20 से पचास हजार है, एसजीआरआर में 1.5 लाख का है और बाकी गौतम बुद्धा में भी 1.5 लाख है। तो ये एक ज्यादा कॉस्टिंग है। One time library plus lab Himalayan में नहीं है, लेकिन एसजीआरआर और गौतम बुद्धा में 2-2 लाख है। तो ये खर्चे हर साल एड ऑन होते हैं। ये प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में ये रोना है कि वो बहुत तरीके से पैसे वसूलने की कोशिश करते हैं। ट्यूशन फीस में ज़्यादा कुछ कर नहीं पाते क्योंकि गवर्नमेंट का रूल होता है, लेकिन बाकी जगहों पे वो काफ़ी पैसे को इधर उधर करते हैं इसी के थ्रू। फिर मैं अगला आपको स्टेप बता रहा हूँ। प्राइवेट MedicalCollege में यहाँ पे दो MedicalCollege हैं डेंटल के, सीमा डेंटल कॉलेज और उत्तरांचल डेंटल कॉलेज, दोनों की फीस है 2.15 लाख पर एनम और यहाँ पे हॉस्टल चार्जेस अलग हैं जो 1.5 से 2.5 लाख के बीच में आते हैं। अब आ जाते हैं गवर्नमेंट MedicalCollege की फीस। देखो गवर्नमेंट MedicalCollege की दो तरीके की फीस होती है, एक है 50,000 विद बॉन्ड, ये जो श्रीनगर MedicalCollege में बॉन्ड की सुविधा है। Veer Chand Singh Garhwali V S C G medical college and research, ये श्रीनगर में है। यहाँ की फीस है 50,000 विद बॉन्ड। यहाँ पे बॉन्ड सुविधा अवेलेबल है, इसलिए स्टेट के काफी बच्चे इसको प्रेफर करते हैं। फीस एक तिहाई हो जाती है। बिना बॉन्ड के फीस करीब करीब 1.4, 1.45 लाख पर एनम होती है, तो 3 गुना हो जाती है। तो कुछ लोग जिनका फाइनेंशियल दिक्कत है वो ये कॉलेज प्रेफर करते हैं और कॉलेज भी ये बहुत अच्छा है। इसके बच्चे कई बार पीजी में बहुत अच्छा कर रहे हैं स्टेट में, अपने स्टेट में। तो यहाँ से भी बच्चों का बड़ा लॉयल्टी है, यहाँ के बच्चे इसी को बेस्ट मानते हैं। तो लॉयल्टी तो तीनों कॉलेज में है। तो उत्तराखंड में कुल 4 MedicalCollege हैं गवर्नमेंट कैटेगरी के। एक और है ऋषिकेश में एम्स, जिसका एडमिशन होता ऑल इंडिया कोटा से। एक हो गया doon MedicalCollege जो काफी अच्छा ग्रो कर रहा है। एक MedicalCollege हो गया gmc Haldwani जो सबसे पुराना है उत्तराखंड का। Haldwani या दून दोनों में से क्या चूज करें इसमें डिबेट हो सकता है। Haldwani एक नेचुरल चॉइस है क्योंकि पुराना है और बहुत अच्छा कॉलेज है। दून एक फ्यूचरिस्टिक चॉइस है। फ्यूचरिस्टिक चॉइस मतलब कैपिटल है और यहाँ पे अच्छी मेरिट वाले बच्चे धीरे धीरे करके आ रहे हैं। हर साल यहाँ पे जो Cut Off है ऊपर जा रहा है, तो एक फ्यूचरिस्टिक चॉइस है दून। Almora नया कॉलेज बना है और एक इंटीरियर में है, तो वो हमेशा लास्ट चॉइस बना हुआ है। श्रीनगर एक मिड चॉइस है, जिनको फीस कम चाहिए उस तरह से वो श्रीनगर को ले सकते हैं। तो कुल मिला के जो चारों MedicalCollege हैं, इन चारों MedicalCollege में सीटें कितनी कितनी हैं वो मैं बता देता हूं। इसमें Almora है, वहां आपको बॉन्ड मिलेगा। बॉन्ड का मतलब 50,000 फीस में आपका काम चल जाएगा। वैसे 76,500 लग जाता है, लेकिन फिर भी ये सब मिला के और 1.45 लाख आपको बिना बॉन्ड के, वहां पे भी कुछ एक्स्ट्रा फीसें हैं, कुल मिला के वहां पे एक पचहत्तर के आसपास हो जाता है।
चारों कॉलेजेस में सीट कितनी है? doon MedicalCollege में डेढ़ सौ सीटें हैं, श्रीनगर MedicalCollege में डेढ़ सौ सीटें, तीन सौ हो गई, Almora में हो गई चार सौ सीटें और Haldwani में है वन ट्वेंटी फाइव सीट्स। अब ये वन ट्वेंटी फाइव सीट्स को उम्मीद है इस साल वो पच्चीस और बढ़ जाएगी और कुल मिला के हो जाएगा डेढ़ सौ नंबर वहां भी। तो इस तरह से हमारे पास अभी फिलहाल कुल मिला के सीटें हैं डेढ़ सौ, डेढ़ सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ पच्चीस सीटें। अगर Haldwani में पच्चीस सीट और बढ़ गई तो पाँच सौ पचास सीट गवर्नमेंट की हो जाएगी, साढ़े चार सौ सीट यहाँ पे प्राइवेट MedicalCollege की है और सौ सीट एम्स ऋषिकेश में भी है, लेकिन उसको ऑल इंडिया कोटा से भरा जाता है। अब आ जाते हैं कि आपको बता दिया मैंने श्रीनगर में बॉन्ड वाला सिस्टम से थोड़ी फीस कम हो सकती, बाकी जगह 1.45 लाख पर एनम की फीस है प्लस एक्स्ट्रा चीजें। यहाँ पे जो Cut Off जाता है वो ऑल इंडिया से अगर आप उत्तराखंड को चूज करते हो तो वो 620-25 से ऊपर ही जाता है। दून और दून और Haldwani ये तो 635-40 से ऊपर ही क्लोज होते हैं फर्स्ट राउंड में। सेकेंड राउंड में ये 610 615 के आसपास क्लोज होता है और मॉपअप और स्ट्रे में थोड़ा सा 2-3 नंबर और नीचे आ सकता है, बट इससे नीचे नहीं जाता है किसी भी हालत में, क्योंकि बाहर के लिए दून एक बेटर चॉइस है। एक तो कैपिटल है, एक तो उत्तराखंड है, एक तो देवनगरी है, बहुत अच्छा माहौल है, मौसम है और टेंशन फ्री मतलब एक एनवायरनमेंट है, इससे काफी लोग अट्रैक्ट होते हैं। तो इसलिए ऑल इंडिया लेवल पे यहाँ का Cut Off हमेशा ऊपर ही जाता है। प्राइवेट MedicalCollege में करीब करीब अगर आपके 400 नंबर हैं तो जॉली ग्रांट मिल सकता है, 390 के आसपास आपको गुरु राम राय मिल सकता है। और गौतम बुद्धा चिकित्सा महाविद्यालय तो लास्ट ईयर में 13 सीटें खाली रह गई, यानी ऑल इंडिया कैटेगरी में आप कुछ भी भर दिए होते तो लास्ट ईयर ये मिल जाता। इस साल उम्मीद है कि खाली तो नहीं रहेगा, लेकिन हाँ 200 नंबर तक आपको यहाँ पे आखिरी राउंड तक आते आते कॉलेज मिल जाएगा। तो ये रहा ओवरऑल उत्तराखंड स्टेट लेवल से यहाँ का Cut Off मुझे जो लग रहा है कि जनरल का वो 580 के हिस्सा आसपास रह सकता है और ओबीसी एससी एसटी वो 550 के आसपास वो अपना ओबीसी और ईडब्ल्यूएस उम्मीद कर सकते हैं कंफर्टेबली, क्योंकि ओबीसी और ईडब्ल्यूएस यहाँ काफी नीचे जाता है। और एससी एसटी वो, वो भी 450 के आसपास है, तो कम 400 के आसपास है, I am sorry 450 बोल गया, 400 के आसपास है तो कंफर्टेबल रह सकते हैं। उसके नीचे भी जाएगा, 100% जाएगा, लेकिन हम मैं अभी पब्लिकली उसको बोलना नहीं चाहता हूं। तो ये ओवरऑल रहा मेरा व्यू। डिटेल और माइक्रो लेवल की एनालिसिस मैं जल्दी ही करूंगा और करता रहता हूं। ये एक ओवरऑल एनालिसिस है, ओवरऑल पिक्चर मैंने पेश किया कि जो एक कॉमन और जनरल नॉलेज आपको मिल जाए complete. So it was all, thank you very much, bye bye.